IPOs में इन्वेस्ट करने का अपना ही एक चार्म है और इसका रीज़न कौन नहीं जानता। आपको शॉर्ट पीरियड में बम्पर गेन्स बनाने का मौका जो मिलता है। इनफैक्ट फाइनेंशियल ईयर 24 में लिस्टिंग डे गेन्स के अकॉर्डिंग टॉप 5 IPOs ने 88% और 171% के बीच डिलीवर किया। लेकिन कोई भी इतना लकी नहीं होगा कि उसको पांचों IPOs में अलॉटमेंट मिली हो, राइट? अच्छे IPOs इतना ज़्यादा इंटरेस्ट जनरेट करते हैं कि उन्हें इस लेवल तक ओवर सब्सक्राइब किया जाता है कि Investors को अलॉटमेंट के टाइम IPO का बहुत छोटा हिस्सा मिलता है। But the good news is कि लिस्टिंग के बाद भी ये कंपनीज अच्छा परफॉर्मेंस कंटिन्यू रख सकती हैं। फाइनेंशियल ईयर 24 में टोटल गेन्स के मामले में टॉप 5 IPOs ने 172% एंड 325% के बीच रिटर्न्स दिए, जब इन IPOs के लिस्टिंग डे गेन्स सिर्फ 19% एंड 88% के बीच थे। ये IPOs के रिटर्न पोटेंशियल ही हैं जो इन्हें अट्रैक्टिव बनाते हैं, लेकिन IPO से profit कमाने के लिए आपको ये जानना होगा कि क्राउड में से बेस्ट इशू को किस तरह पिक किया जाए और ऐसा करने के लिए you must know कि उनको किस तरह एनालाइज करना होगा। Hello and welcome to ET Money Hindi. आज हम बात कर रहे हैं कि winning IPOs को किस तरह आइडेंटिफाई किया जाए। And throughout the video हम आपके साथ IPO Investing hacks भी शेयर करते रहेंगे जो आपके IPO Investing आउटकम्स को काफ़ी इंप्रूव कर सकते हैं। तो इस वीडियो का कोई भी पार्ट मिस ना करें। तो आइए अब IPO के इन्वेस्टिंग पर डिटेल डिस्कशन करते हैं। So here it is. अगर आप किसी IPO में सिर्फ इसलिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं because IPO market is hot and sizzling, avoid it. Listing gains के लिए कई Investors IPOs पर ब्लाइंडली पैसा लगाते हैं, स्पेशली बुल रन के दौरान। ये एक बहुत कॉमन मिस्टेक है। The reason is जिन IPOs में इतना इंटरेस्ट नहीं दिखता उनमें आपको अलॉटमेंट मिलना सर्टन है, लेकिन अच्छे IPOs में हमेशा ओवर सब्सक्रिप्शन होता है और इसीलिए अलॉटमेंट मिलने की पॉसिबिलिटी लक पर डिपेंड करती है। इसीलिए इन पुअर IPOs लॉसेस की पॉसिबिलिटी अच्छे IPOs में पैसा बनाने की पॉसिबिलिटी से ज़्यादा हो सकती है। इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। फाइनेंशियल ईयर 24 में रिगार्डलेस ऑफ गुड और बैड कई IPOs से listing day पर Investors को लॉस हुआ। पांच सबसे खराब IPOs का लिस्टिंग लॉस 9 से 11% तक था। इसीलिए IPOs के मामले में अंधेरे में तीर ना चलाएं, बल्कि उनका प्रॉपरली एनालिसिस करें ताकि आप स्टॉक को पिक कर सकें, फिर चाहे वो लिस्टिंग पर गिर जाए। और ये हमें IPO एनालिसिस पर वापस लाता है। IPOs के बारे में सबसे स्पेशल बात ये है कि उन्हें स्पेशल एनालिसिस की ज़रूरत है।
आफ्टर ऑल ये एक कंपनी है और इसे किसी दूसरे लिस्टेड कंपनी की तरह एनालाइज क्यों नहीं किया जा सकता? वेल, कई केसेस में जिस तरह से लिस्टेड कंपनीज को एनालाइज किया जाता है और जिस तरह से IPOs analyze किए जाते हैं उनके बीच ओवरलैप्स होते हैं। लेकिन एक की डिफरेंस भी है। लिस्टेड कंपनीज के बारे में पब्लिक डोमेन में ज़्यादातर सिग्निफिकेंट इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है, लेकिन क्योंकि IPO कंपनी नहीं होती है इसीलिए उसके बारे में लिमिटेड इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है। इसीलिए Traditional analytical measures के अलावा IPOs के मामले में कुछ और चीज़ें भी चेक की जा सकती हैं। इसीलिए हमने स्पेशली IPOs के एनालिसिस के लिए framework तैयार किया। इस framework के तीन पार्ट्स हैं। First, traditional analytical measures, second, IPO specific analytical measures and third, valuations. आइए इन सभी पर डिटेल डिस्कशन करें। तो जब IPOs को analyze करने की बात आती है, ज़्यादातर तीन डॉक्यूमेंट्स को मेंशन किया जाता है। नंबर वन, DRHP और draft red herring prospectus. Number two, RHP और red herring prospectus. Number three, final offer document. आप इन्हें सेबी की वेबसाइट पर फाइलिंग्स टैब के अंडर डाउनलोड कर सकते हैं। ये स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट्स पर भी अवेलेबल होते हैं। लेकिन इन डॉक्यूमेंट्स में क्या डिफरेंस है? ये तीन डॉक्यूमेंट्स और कुछ नहीं बल्कि एक दूसरे के इवॉल्व्ड वर्जन्स हैं। DRHP draft proposal है जिसे रेगुलेटर एंड एक्सचेंजेस रिव्यू करते हैं। IPO एप्लीकेशन के अप्रूवल के बाद RHP file किया जाता है। अगर सेबी या स्टॉक एक्सचेंज DRHP में कोई चेंजेस सजेस्ट करते हैं, उन्हें RHP में इंक्लूड किया जाता है along with updated information about the company. Lastly, final offer document file किया जाता है जिसमें RHP के मेंशन सारी इंफॉर्मेशन होती है और साथ ही issue size, number of shares and issue price के बारे में इंफॉर्मेशन भी होती है। इसे जनरली इशू क्लोज होने के बाद फाइल किया जाता है। फॉर प्रैक्टिकल पर्पसेस इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट RHP है। अब ऐसा इसलिए है क्योंकि इसमें प्राइसिंग इंफॉर्मेशन को छोड़कर कंपनी के बारे में सारी इंफॉर्मेशन होती है। अब RHP का एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, इसीलिए इसमें इंफॉर्मेशन को लोकेट करना आसान होता है, चाहे उसे किसी भी टाइप की कंपनी ने फाइल किया हो। RHP में table of contents section specific section से जुड़ा होता है, इसीलिए आप डायरेक्टली टेबल ऑफ कंटेंट से रेलिवेंट सेक्शन पर जा सकते हैं। अब क्योंकि RHP detail document है, ये सेवरल हंड्रेड पेजेस में हो सकता है। अगर आपके पास इसे पढ़ने के लिए टाइम है तो ये अच्छी बात है, क्योंकि आपको कंपनी के बारे में और जिस इंडस्ट्री में वो ऑपरेट करती है उसकी कॉम्प्रिहेंसिव पिक्चर मिलती है। लेकिन ज़्यादातर Investors के पास इतना टाइम नहीं होता। फिर भी आइए RHP के कुछ सेक्शंस देखें जिन पर आपको अटेंशन देनी चाहिए।
First is offer document की समरी। ये कंपनी और ऑफर के ब्रॉड डिटेल्स के बारे में जानने का एक कन्वीनियंट वे है। Second is risk factors. अब डॉक्यूमेंट में कई रिस्क फैक्टर्स लिस्टेड हो सकते हैं, लेकिन आपको रेलिवेंट फैक्टर्स पर फोकस करना होगा, ना कि उन पर जो सिर्फ कॉम्प्रिहेंसिवनेस या फॉर्मेलिटी के लिए दिए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल, अपने आरएचपी में ई पैक ड्यूरेबल ने बताया कि उसके रेवेन्यू का एक सिग्निफिकेंट पोर्शन कुछ स्पेसिफिक कस्टमर से आता है और इसीलिए ऐसे किसी भी कस्टमर का लॉस उसके बिजनेस के लिए एडवर्स हो सकता है। वेल, ये अकेला रिस्क फैक्टर नहीं है जिसे ई पैक ने बताया। Almost 84 internal and external risk factors थे, लेकिन उनमें से कई बहुत जनरल हैं। Third, about the company section. ये सेक्शन आपको कंपनी के बिजनेस और इंडस्ट्री के बारे में वो सब कुछ बता सकता है जो आपको जानना ज़रूरी है। इसमें मैनेजमेंट एंड प्रमोटर्स की भी इंफॉर्मेशन होती है। फॉर एग्जाम्पल, अपने आरएचपी में जुनिपर होटल्स ने कहा कि ये luxury hotel development and ownership company है। ये इंडिया में हयात एफिलिएटेड होटल्स का लार्जेस्ट ओनर है बाय नंबर ऑफ कीज। इसके प्रमोटर्स हैं Arun Kumar Saraf, Saraf hotels, two C's holdings और Juniper investments. Fourth is financial information. अब इस सेक्शन में पिछले कुछ सालों की balance sheets, income statements and cash flow statements होती हैं। आप रिक्वायर्ड कैलकुलेशंस करने के लिए इन स्टेटमेंट्स को यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप प्रॉफिट एंड रेवेन्यू ग्रोथ को कैलकुलेट कर सकते हैं। आप चेक कर सकते हैं कि ऑपरेशनल कैश फ्लोज ठीक है या नहीं। आप कंपनी की डेट पोजीशन भी चेक कर सकते हैं। Let's take the case of Gopal Snacks. Last three financial years में गोपाल स्नैक्स की रेवेन्यू ग्रोथ फ्लैटिश थी, लेकिन इसका profit growth was robust. Fifth component legal information है और हम इसके बारे में नेक्स्ट सेक्शन में बात करेंगे। तो ये आरएचपी के कुछ मेजर सेक्शंस हैं। जैसा कि हमने कहा, इससे कहीं ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होती है और इसीलिए एज एन IPO investor आपके लिए मेजर चैलेंज इसे नेविगेट करना है। एक की इन्फॉर्मेशन जो आरएचपी में मिसिंग है वो है प्राइस डिटेल्स। इसलिए आपको ये पता नहीं चलेगा कि शेयर्स किस प्राइस पर ऑफर किए जा रहे हैं। आपको ये भी पता नहीं चलेगा कि ऑफर के लिए कितने शेयर्स अवेलेबल हैं। हालाँकि आरएचपी में इंडिकेटिव अपर लिमिट्स को मेंशन किया गया है। फॉर एग्जाम्पल, अपने आरएचपी में जेजी केमिकल्स ने 165 करोड़ रुपीस तक के फ्रेश इशू और 39 लाख शेयर्स तक ऑफर फॉर सेल का टारगेट रखा। प्राइस इन्फॉर्मेशन की एब्सेंस में कोई भी फ्रेश इशू में ऑफर किए जाने वाले नंबर ऑफ शेयर्स और ऑफर फॉर सेल रूट के जरिए बेचे जाने वाले शेयर्स के एग्रीगेट वैल्यू का पता नहीं लगा सकता है। हम नेक्स्ट सेक्शन में fresh issues and offers for sale के बारे में बात करेंगे। वेल, अब एक और IPO Investing हैक का टाइम आ गया है। तो आप IPO अलॉट होने की प्रोबेबिलिटी किस तरह बढ़ा सकते हैं?
आपको इसके लिए तीन चीज़ें करनी होंगी। फर्स्ट, हमेशा कट ऑफ प्राइस पर अप्लाई करें। आप IPO एप्लीकेशन फाइल करते समय इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। जनरली IPOs का प्राइस बैंड होता है। आपको लोएस्ट प्राइस पर IPO के लिए अप्लाई करने का टेम्पटेशन इग्नोर करना चाहिए। इफ़ यू डू दिस तो आपको कभी भी अच्छी IPO में अलॉटमेंट नहीं मिलेगा, इसीलिए हमेशा कट ऑफ प्राइस पर जाएं। दूसरा, मल्टीपल अकाउंट से IPOs के लिए अप्लाई करें। ध्यान रखें कि ये सभी अकाउंट्स डिफरेंट पैन्स के साथ लिंक्ड होने चाहिए। अगर आप सेम पैन नंबर से लिंक्ड मल्टीपल डीमैट अकाउंट्स के थ्रू IPO के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका IPO एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखें, एक पैन नंबर से सिर्फ एक एप्लीकेशन ही होनी चाहिए। थर्ड, कुछ IPOs में शेयर होल्डर और एम्प्लॉय कोटा भी होता है। अगर ये आप पर एप्लीकेबल है तो आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, HDFC AMC के IPO में HDFC के शेयर होल्डर्स के लिए स्पेशल कोटा था और टाटा टेक्नोलॉजीज IPO में टाटा मोटर्स के शेयर होल्डर्स के लिए कोटा था। आइए अब कुछ IPO specific analytical measures के बारे में बात करते हैं। सो फार हमने देखा कि किसी भी दूसरी कंपनी की तरह ही IPO वाली कंपनीज को भी एनालाइज किया जा सकता है और RHP का इसमें इम्पॉर्टेंट रोल है। लेकिन IPOs का एनालिसिस करते वक्त आपको कुछ प्रैक्टिकल कंसिडरेशंस का भी ध्यान रखना चाहिए। वन इंपॉर्टेंट थिंग, जब हम इन कंसिडरेशंस पर डिस्कशन करेंगे तो हम कुछ IPOs के रियल लाइफ एग्जाम्पल्स भी कोट करेंगे। हमारा इंटेंशन किसी प्रॉब्लम को फ्लैग करना नहीं है, सिर्फ फैक्ट्स को हाईलाइट करना है। तो सबसे पहले यू शुड नो कि क्या ये फ्रेश इशू है या ऑफर फॉर सेल या दोनों है। आइए इसे समझते हैं। फ्रेश इशू तब होता है जब IPO से रेज किया गया पैसा कंपनी के पास जाता है। ऑफर फॉर सेल और एन OFS तब होता है जब कंपनी का रेज किया गया पैसा कंपनी के पास नहीं जाता, बल्कि ये प्रमोटर्स या शेयर होल्डर्स को जाता है जो OFS में अपना स्टेक बेच रहे हैं। जनरली स्पीकिंग, अगर किसी IPO में सिर्फ OFS है तो इट्स टोटली अवॉइडेबल। ऐसा इसलिए क्योंकि IPO से कंपनी को कोई बेनिफिट नहीं होने वाला। इसे देखने का एक और तरीका है, प्रमोटर या सर्टन शेयर होल्डर्स अपने स्टेक का कुछ पार्ट बेच रहे हैं और अगर कोई बेच रहा है तो उसका कोई स्ट्रॉन्ग रीज़न तो होगा ही ना। फॉर एग्जाम्पल, प्रमोटर को अपने किसी दूसरे बिजनेस के लिए पैसे की ज़रूरत हो सकती है या उसे किसी पर्सनल रीज़न से इसकी ज़रूरत हो सकती है। फॉर इंस्टेंस, मार्च 2024 में आया गोपाल स्नैक्स का IPO पूरी तरह एक OFS था। कंपनी ने IPO के जरिए 650 करोड़ रेज किए। ऑफर के ऑब्जेक्ट्स में कंपनी ने कहा कि IPO का एम OFS को पूरा करना और इक्विटी शेयर्स की लिस्टिंग से बेनिफिट पाना है।
अब कई PSUs भी OFS ला सकते हैं। It's not necessarily bad क्योंकि गवर्नमेंट को रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग PSUs में अपने स्टेक को मैंडेटरीली 75% या उससे कम करना ज़रूरी है। अगर IPO में फ्रेश इशू एंड OFS दोनों हैं तो दोनों के साइज को चेक करें और पता लगाएं कि OFS में स्टेक कौन बेच रहा है। अगर पॉसिबल हो तो स्टेक सेल का रीज़न जानने की कोशिश करें। अगर ये प्रमोटर्स छोटा स्टेक सेल कर रहे हैं तो इट्स नॉट बैड, क्योंकि इट्स लाइकली कि प्रमोटर्स अपने इन्वेस्टमेंट पर थोड़ा रिटर्न चाह रहे हो। OFS venture capitalist and private equity investors को एग्जिट रूट देने का तरीका भी है, इसीलिए अगर OFS उन्हें एग्जिट रूट देने के लिए है तो इट्स परफेक्टली फाइन। अब अगर ये OFS नहीं है तो आपको स्पेसिफिकली चेक करना चाहिए कि IPO प्रोसीड्स का यूज़ किस तरह होगा। दैट्स द सेकेंड थिंग. अगर कोई कंपनी एक्सपेंशन और ग्रोथ के लिए कैपिटल रेज कर रही है तो ये अच्छी बात है, लेकिन अगर ये प्रेशर में कैपिटल रेज कर रही है तो it's a potential red flag. For example, कोई कंपनी अपना डेट चुकाने के लिए फंड्स रेज कर रही होगी, ये डिस्ट्रेस का सिग्नल हो सकता है। यहाँ तक कि किसी अनरिलेटेड इररेलेवेंट एक्विजिशन के लिए रेज किए गए पैसे पर भी सवाल उठने चाहिए। एक और एग्जाम्पल जहाँ आपको बिजनेस मॉडल क्लोजली देखना चाहिए वो है जब वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए पैसा रेज किया जा रहा हो। फॉर एग्जाम्पल, जनवरी 2024 में ज्योति सीएनसी ऑटोमेशन 1000 करोड़ का IPO लेकर आई। ये फुली फ्रेश इशू था। अपने आरएचपी में कंपनी ने कहा कि वो बोरोइंग्स रीपे करने और long term wealth capital requirements को पूरा करने के लिए प्रोसीड्स को यूज करने का प्लान बना रही है। इसमें कैपिटल रेजिंग के लिए another reason general corporate purposes भी मेंशन था। ओवरऑल फ्रेश इश्यूज में ये ज़रूर देखें कि पैसा क्यों रेज किया जा रहा है। आपको ये इन्फॉर्मेशन आरएचपी में मिल जाएगी। थर्ड थिंग जो आपको स्पेसिफिकली चेक करनी चाहिए वो है कि क्या कंपनी ने रिसेंटली शेयर्स इशू किए हैं और अगर ऐसा है तो किस प्राइस पर। ये इंफॉर्मेशन इशू डॉक्यूमेंट के समरी के अंडर या कैपिटल स्ट्रक्चर के अंडर अवेलेबल होती है। अगर IPO का प्राइस रिसेंट इशू प्राइस से सिग्निफिकेंट प्रीमियम पर है तो ये ऑलमोस्ट अनएक्सेप्टेबल है, अनलेस कोई स्ट्रॉन्ग रीजन हो कि प्राइस अब ज़्यादा क्यों होना चाहिए। बुल रन के लिए इन्वेस्टमेंट बैंकर्स IPOs को ओवर प्राइस करते हैं। लास्ट इशू प्राइस को देखकर you can put things in perspective. For example, अपने आरएचपी में मोती सन्स ज्वेलर्स ने कहा कि उसने लास्ट वन ईयर में किसी भी इक्विटी और प्रेफरेंस शेयर को ऐसे प्राइस पर इशू नहीं किया है जो इशू प्राइस से कम हो। फोर्थ पॉइंट, जिसे हमने थोड़ी देर पहले ब्रीफली मेंशन किया था, आरएचपी में लीगल इंफॉर्मेशन। ये सेक्शन कंपनी और प्रमोटर्स के खिलाफ चल रहे लिटिगेशंस की डिटेल देता है। आपको यहाँ दो चीज़ें देखने की ज़रूरत है, कितने लिटिगेशंस हैं और वो कितने सीरियस हैं। A number of litigations company के साथ इनेट प्रॉब्लम्स का सिग्नल देते हैं। वो कॉर्पोरेट गवर्नेंस के बढ़ते इश्यूज का भी इंडिकेशन दे सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मुक्का प्रोटीन्स ने अपने आरएचपी में अपने खिलाफ चल रहे चार लिटिगेशंस को मेंशन किया।
इनमें से एक में 4.35 करोड़ की टैक्स लाइबिलिटीज थी। इसका कंपैरिजन मुक्का के फाइनेंशियल ईयर 23 के 47.5 करोड़ रुपीस के नेट प्रॉफिट से करें। तो ये कुछ IPO स्पेसिफिक एनालिटिकल चीज़ें थी जिन्हें आपको ज़रूर देखना चाहिए। और इसके साथ ही एक नए IPO हैक का टाइम आ गया है। So here you go. Are there any signs जो इंडिकेट करते हैं कि IPO प्रीमियम पर लिस्ट होगा? और हम यहाँ ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में बात नहीं कर रहे क्योंकि इसमें जनरली एब्रप्टली चेंजेस होते रहते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको IPO analyse नहीं करना चाहिए, नथिंग कैन रिप्लेस एनालिसिस, लेकिन जैसा कि कहा गया है असल में कुछ क्यूज हो सकते हैं। सबसे पहले ओवर सब्सक्रिप्शन के रेशो पर नज़र रखें। ये जितना ज़्यादा होगा IPO के प्रीमियम पर लिस्ट होने की पॉसिबिलिटी उतनी ही ज़्यादा होगी। इसीलिए पहले ही दिन IPO के लिए अप्लाई करने से बचें। IPO तीन दिन तक ओपन रहता है और आप थर्ड डे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं ताकि आपको सेंटिमेंट्स पता चल सके। अलॉटमेंट के पर्सपेक्टिव से अगर आप फर्स्ट डे और लास्ट डे अप्लाई करते हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दूसरा, IPO में यूनिकनेस देखें। अगर IPO कंपनी से कई लिस्टेड पेयर्स हैं तो इन्वेस्ट करने के लिए पहले से ही कई ऑप्शंस मौजूद हैं, इसलिए हो सकता है IPO की बम्पर लिस्टिंग ना हो। ऑन द अदर हैंड, अगर लिस्ट होने वाली कंपनी यूनिक है तो चांसेस आर कि लिस्टिंग से पहले और बाद में इसके शेयर्स की डिमांड होगी। थर्ड, इशू के साइज को देखें। अगर इशू स्मॉल है और ओवर सब्सक्रिप्शन हाई है तो पॉसिबिलिटी है कि कंपनी के शेयर्स की हाई डिमांड है। अगर इशू लार्ज है जो ज़्यादातर Investors अकोमोडेट किया जा सकता है तो लिस्टिंग पर कोई बड़ा जंप अनलाइकली है। अनफॉर्चुनेटली स्मॉल इशू साइज का मतलब ये भी है कि ओवर सब्सक्रिप्शन के सिनेरियो में अलॉटमेंट के चांसेस और भी वीक हों। फोर्थ, शॉर्ट टर्म मार्केट का मूड देखें। अगर मार्केट तेज़ी से बढ़ रही है तो IPO गेन पर लिस्ट होने के हेल्दी चांसेस हैं, लेकिन अगर मार्केट बेयरिश है तो अच्छे IPO की भी लिस्टिंग खराब हो सकती है। फिफ्थ, अगर किसी IPO की valuations बिना किसी बिजनेस डेफिशिएंसीज के अपने पेयर्स के कंपैरिजन में कम है तो ये अपने लिस्टेड पेयर्स को कैचअप करने के लिए प्रीमियम पर लिस्ट हो सकता है। आप सोच सकते हैं कि इसके लिए आपके लिए ये जानना ज़रूरी है कि valuations क्या हैं, एंड यू आर राइट, ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक भी है और IPO एनालिसिस का थर्ड एंड फाइनल लेग भी। IPO valuation शायद IPO एनालिसिस का ट्रिकीएस्ट पार्ट है और ऐसा इसलिए है क्योंकि जब तक IPO एक्चुअल में मार्केट में नहीं आता तब तक आपको प्राइस के बारे में पता नहीं चलता। जैसा कि हमने डिस्कस किया, आरएचपी के पास प्राइसिंग इंफॉर्मेशन नहीं है, इसलिए आप valuations को तभी असेस कर सकते हैं जब प्राइस नोन हो। लेकिन एक बार जब आपको प्राइस या कहें कि प्राइस बैंड पता चल जाए तो आप valuations को किस तरह कैलकुलेट कर सकते हैं। Now for the ease of explanation, हम ये समझाने के लिए यहाँ एक हाइपोथेटिकल इलस्ट्रेशन का यूज़ करेंगे कि आप valuations को किस तरह कैलकुलेट कर सकते हैं।
लेकिन हम ये भी मेंशन करेंगे कि आप आरएचपी में रिक्वायर्ड कंपोनेंट्स कहाँ पा सकते हैं। सो let's assume कोई कंपनी ए IPO लेकर आ रही है। इसने प्राइस बैंड 950 से 1000 पर शेयर डिसाइड किया है। इसके शेयर्स के एग्जिस्टिंग नंबर 90 लैक्स हैं। फ्रेश इशू के थ्रू इसका target another 10 lakh shares issue करना है, तो इसके post issue shares count 1 crore हो जाएगा। अब IPOs में OFS component भी हो सकता है, लेकिन क्योंकि एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स OFS के जरिए अपने स्टेक्स बेचते हैं, OFS share count valuations के कैलकुलेशन को इम्पैक्ट नहीं करता। इसीलिए आपको वैल्यूएशन कैलकुलेशंस में सिर्फ fresh issue of shares consider करने की ज़रूरत है। आरएचपी में आपको कैपिटल स्ट्रक्चर सेक्शन में शेयर्स के एग्जिस्टिंग नंबर मिल जाएंगे। फ्रेश इशू में ऑफर किए गए नंबर ऑफ शेयर्स IPO के लॉन्च पर अवेलेबल होंगे। आप गूगल पर IPO डिटेल्स देख सकते हैं या ज़्यादातर बिजनेस न्यूज़पेपर्स में पब्लिश्ड IPO एड देख सकते हैं या स्टॉक एक्सचेंजेस वेबसाइट पर जा सकते हैं। आइए डिस्कस करें कि आप जनरली यूज़ किए जाने वाले दो वैल्यूएशन रेशियोज को किस तरह कैलकुलेट कर सकते हैं, PE and PB। PE का मतलब प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो है। इसे स्टॉक प्राइस को पर शेयर और EPS से डिवाइड करके कैलकुलेट किया जाता है। PE जितना लोअर होगा स्टॉक उतना चीपर होगा, लेकिन इसे बेहतर ढंग से समझने के लिए इसे इंडस्ट्री के पेयर्स या हिस्टोरिकल मीडियन से कंपेयर करना बेटर होगा। PE को कैलकुलेट करने के लिए आपको प्राइस एंड EPS की ज़रूरत होगी। प्राइस IPO प्राइस बैंड में है, बट EPS कहाँ मिलेगा? अब आरएचपी के फाइनेंशियल डिटेल सेक्शन में आपको जो EPS मिलता है वो एग्जिस्टिंग नंबर ऑफ शेयर्स के लिए है। इसमें इशू किए जाने वाले फ्रेश शेयर्स इंक्लूडेड नहीं है, इसीलिए अपडेटेड EPS ढूंढने के लिए आपको नेट प्रॉफिट्स के फिगर की ज़रूरत होगी और इसे शेयर्स के अपडेटेड नंबर से डिवाइड करना होगा। आप आरएचपी के फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन सेक्शन से नेट प्रॉफिट पा सकते हैं। Let's say कि हमारे हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल में कंपनी को फाइनेंशियल ईयर 23 में 100 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है और जैसा कि हमने देखा कि इसके post issue number of shares 1 crore है, सो इट्स EPS will be 100 रुपये। अब IPO का प्राइस बैंड 950 टू 1000 है। आइए 1000 के अपर प्राइस को कंसिडर करें। इससे हमें 10 का EPS मिलता है, तो अपर प्राइस बैंड पर PE 10 हो जाता है। इस प्राइस पर कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन या मार्केट साइज 1000 करोड़ होगा। अब आप इस PE को इंडस्ट्री के पीयर्स के PE से कंपेयर कर सकते हैं ताकि ये आइडिया लगाया जा सके कि स्टॉक रिलेटिव टर्म्स में कितना एक्सपेंसिव है। मान लीजिए अगर इसके पीयर्स 20 के मीडियन PE पर ट्रेडिंग करते हैं तो स्टॉक काफ़ी चीपर है, but on the other hand अगर पीयर्स 8 के मीडियन PE पर ट्रेडिंग कर रहे हैं तो स्टॉक कंपैरेटिवली एक्सपेंसिव है। आप आरएचपी में इंडस्ट्री के पीयर्स का डिटेल्स भी पा सकते हैं। ऑफ कोर्स valuations को आइसोलेशन में नहीं देखा जाना चाहिए, उन्हें underlying business, management competence, growth potential वगैरह के साथ असेस किया जाना चाहिए।
इसके बाद पीबी आता है। पीबी का मतलब प्राइस टू बुक रेशो है। इसे स्टॉक प्राइस के पर शेयर बुक वैल्यू से डिवाइड करके निकाला जाता है। अब आपको बैलेंस शीट में बुक वैल्यू मिल जाएगी। इसे नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करके आप पर शेयर बुक वैल्यू निकाल सकते हैं। मान लीजिए बुक वैल्यू 500 करोड़ है तो पर शेयर बुक वैल्यू 500 है। अपर प्राइस बैंड पर पीबी 2 होगा। जैसा कि पीई के मामले में होता है, पीबी जितना लोअर होगा स्टॉक उतना चीपर होगा। But to put it in the right context, आपको या तो हिस्टोरिकल एवरेज या पियर्स के पीबी की ज़रूरत होगी। एक और बात, PB finance and asset heavy companies के लिए एज अ वैल्यूएशन मेजर ज़्यादा रेलेवेंट है। ये एसेट लाइट कंपनीज के लिए बहुत ज़्यादा नहीं है। तो इस तरह आप valuations को असेस कर सकते हैं। दूसरे वैल्यूएशन measures भी हैं जैसे PEG ratio, price to cash flow ratio, price to sales ratio and so on. अगर आप valuations को ज़्यादा डीपली समझना चाहते हैं तो आप स्टडी कर सकते हैं कि इन वैल्यूएशन रेशियोज में क्या इंक्लूडेड है और फिर आरएचपी से रेलिवेंट नंबर्स चुनें और उन्हें कैलकुलेट करें। I understand that कि हम में से बहुत से लोग इन ट्रिकी कैलकुलेशंस को करने के लिए तैयार नहीं होंगे, तो फाइनेंशियल वेबसाइट्स को सर्व करना आसान तरीका है। वे जनरली बैकग्राउंड के कैलकुलेशंस करने के बाद वैल्यूएशन को मेंशन करते हैं। बट that said, आपको सिर्फ इन वेबसाइट्स के व्यू पॉइंट्स पर रिलाई नहीं करना चाहिए। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने के लिए, चाहे वो IPO और स्टॉक और फंड हो, you must do your own due diligence. सभी अवेलेबल मटेरियल को सिर्फ टूल्स की तरह समझें, ना कि as an actionable device. And this brings us to another IPO hack. क्या ये जानने का कोई शॉर्टकट है कि IPO ओवर वैल्यूड है या under valued? Well, to be sure, investing में कोई शॉर्टकट्स नहीं होते। इनफैक्ट शॉर्टकट्स काफ़ी कॉस्टली साबित हो सकते हैं। फिर भी एटलीस्ट एक इंडिकेटर है। Now do note, मैंने इंडिकेटर वर्ड यूज़ किया है, इसीलिए इसे अलग से यूज़ ना करें और इस शॉर्टकट पर बहुत ज़्यादा रिलाई ना करें। सो हियर इट इज़. ज़्यादातर केसेस में IPOs ओवर वैल्यूड होंगे और ऐसा इसलिए है क्योंकि प्रमोटर्स अपनी कंपनीज को लिस्ट करते समय जितना पॉसिबल हो उतना पैसा रेज करना चाहेंगे। लेकिन अगर ये फोर्स्ड IPO है जहां कंपनी को कुछ रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स के चलते लिस्ट होना पड़ रहा है, तो IPO स्टीपली प्राइस्ड नहीं हो सकते। कई बैंक्स और स्मॉल फाइनेंस बैंक्स के पास ऐसी रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स हो सकती हैं। अब ऐसा इसलिए है क्योंकि कंपनी का गोल लिस्ट करना है, ना कि जितना हो सके उतना पैसा जुटाना। साथ ही PSU IPOs generally steeply priced नहीं होते। ऐसा इसलिए है क्योंकि गवर्नमेंट की कोशिश रहती है कि रिटेल Investors को सही valuations पर IPO में इन्वेस्ट करने का मौका मिले और कई PSUs में भी गवर्नमेंट स्टेक मैंडेटेड 75% से कहीं ज़्यादा होता है। इसे मैंडेटेड रिक्वायरमेंट तक लाने के लिए आपको PSUFS देखने को मिल सकते हैं।
ऐसे OFS shares के प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं रखते क्योंकि मेन गोल गेन्स को मैक्सिमाइज करने के बजाय कंप्लायंस है। लेकिन क्या कोई म्यूचुअल फंड है जो IPOs में इन्वेस्ट करता हो और IPOs को एनालाइज करने एंड पिक करने में ज़रूरी सभी एफर्ट से बचा सकता हो? यस, एक है, ईडलवाइस का रिसेंटली लिस्टेड IPO फंड। ये फंड रिसेंटली लिस्टेड कंपनीज में इन्वेस्ट करता है और आपको बिना IPOs पिक करे उनसे पोटेंशियल से profit कमाने में हेल्प करता है। इसीलिए अगर आप हैंड्स ऑफ इन्वेस्टर हैं तो आप इस फंड को चेक कर सकते हैं, but still do your own due diligence and don't forget कि आप ET Money पर बिना कोई कमीशंस दिए किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और ये वीडियो का लास्ट हैक था। This is all we had for you today. We hope कि आपको ये लॉन्ग वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो please like, share and comment करना ना भूलें। And I will be back with another insightful video soon.
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.